ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्ड और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठ्था प्रदेश के अंदर बच्चे स्पोर्स में इंवल्व हो युवां जो होते हैं कि अंदर एक उर्जा होती है अगर आप उसको सई रस्ता नहीं देंगे तो कभी वो गलत रस्ता भी बगा सकता है तो अगर युवां की उर्जा खेल में स्पोर्स में लग जाए तो मेरा एक नीजी मानना है कि स्पोर्स में ज्यादा युवां की उर्जा लगेगी तो एक बहुत अभी बड़ी तेजी से पुरे देश में थोड़ा-थोड़ा हमारे परदेश में भी जगे बना रही है लेकिन अगर उनकी उर्जा पूरे दिन में बाकी रह जाएगी तो ज्यादा तर बच्चे शान को नशा करके सोने तो हमारा एक यह क्राइटीरिया भी कि स्पोर्स जितना ज्यादा अभी प्रदेश लेवल पर हमारा भी कल ही समर केम कप्लीट हुआ इसको कैसे जिलार स्कॉलर्शिप देंगे कॉंगर्स पार्टी बच्चना पर उसके लिए काफी सेंसिटिव है और वो चाहते हैं कि वो काम बहुत जल्दी हो जाए तीसरी चीज़ स्कॉलर्शिप और आउट्रीज प्रोग्राम के अलावा जैसे कि कैम्प्स के वल अभी हमारे तीन शहरों मे पज़र्नान लगके सब ही ब्रहां डल तक कैसे पहुंचए चार सूचार ब्लॉक हैं वहां तक कैसे बहुचें उस लेवल पर प्लैनि सिरकार धर स्रेंडरीज की बिच्चा है तो है तीसरा हिए हमारे प्रदेश के नंदर बहूत प्रतिवाएं हैं काफी प्रतिवाओं को क क्योंकि इंजिरी को वो हील नहीं करा पाते हैं तो हम लोग इसके उपर Sports Rehabilitation Center के लिए काम कर रहे हैं ताकि जल्दी से जल्दी ऐसी सुविदा हमारे शहर में हो कि जो Sportsman है, Sportsman प्रदेश का एक Asset, Asset इसलिए है कि वो हमारे प्रदेश का नाम देश और दुनिया में रोशन करेगा उसको एक Asset के रूप में जैसे हर Asset का Maintenance होता है, Asset का Care Taking होती है तो हमारे प्रदेश का वो एक Asset है, वो टेलेंट है हमारे प्रदेश उस टेलेंट को बचा कर रखना, उसको इंजिरी से बचाना और उसको सही दिशा में उसकी टेलेंट और उसकी ट्रेनिंग को इस्तमाल करना Rehabilitation Center का भी हम लोग Planning कर रहे हैं, यह तीन आइडियास के ओपर हम लोग ज़्यादा चर्चा स्पोर्स Department के अंदर कर रहे हैं और बहुत जल्दी फुल प्रूफ एक हमारे गोशना पत्र में था कि हम एक अच्छी Sports Policy लेकर रहे हैं तो यह सब उस Sports Policy का जो content थे उसमें 3-4 content मैंने आपको बता दिया बाकी जो चीज़े हैं उसके ओपर चर्चा हैं चल रहे हैं और बहुत जल्दी एक बहुत अच्छी और effective Sports Policy जिससे की परदेश के Sportsman को फायदा मिले और उसको हम लोग लाने का काम करेंगे